Dosto Is Video में आपको बताऊंगा कि Bank of Baroda के डिजिटल करेंसी को आप कैसे यूज कर सकते हैं और आप डिजिटल करेंसी के वॉलेट में मनी को कैसे लोड कर सकते हैं और क्या आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे फ़ोन पे, गूगल पे या तो पेटीएम के क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं या नहीं, या तो आप किसी के यूपीआई नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं या नहीं। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ लाइव दिखाने वाला हूं। तो वीडियो पसंद एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे Bank of Baroda के डिजिटल करेंसी में पहले रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ और इसका वीडियो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, आप जाके देख सकते हैं।
तो इस वीडियो में आपको डिजिटल रुपीज़ के वॉलेट को यूज करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको बताऊंगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर इसमें लॉगिन हो गया हूँ, उसके बाद यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेंड का, वो कलेक्ट का, लोड का और रिडीम का। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप इसमें कैसे पैसे को लोड करेंगे। तो आपको लोड वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह का करेंसी देखने को मिल जाएगी। जैसे आपके पास फिजिकल करेंसी होता है उसी तरह यह डिजिटल करेंसी आपके सामने देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे जैसे दो की नोट है, आपको लोड करना है तो ऊपर स्वाइप करेंगे, यहाँ पे दो रुपया लोड हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे पाँच रुपये की नोट है और यहाँ पे दस की है, बीस की है, पचास की, सौ की, दो सौ की, पाँच सौ की और यहाँ पे दो हज़ार की नोट है। तो और यहाँ पर आपको कोइन भी देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर कोइन है, अगर आप कोइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पचास पैसे कोइन और एक रुपये कोइन भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर इसमें आपको पैसा लोड करना है, जैसे यहाँ पे दो रुपया मैंने लोड किया हूँ, पाँच रुपया भी लोड कर दे रहा हूँ, सात रुपया, जैसे मैंने यहाँ पे सत्रह रुपया लोड कर दिया हूँ। ठीक है, अगर हमको कोइन लोड करना है तो मैं कोइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, पचास पैसे कोइन लोड कर दे रहा हूँ, यहाँ पे एक रुपये की कोइन लोड कर दे रहा हूँ। मान लो कि हमको पचास पैसा इसमें से माइनस करना है तो हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यानी अट्ठारह रुपये यहाँ पे लोड हुआ है। इसको अगर लोड करना है तो आपको यहाँ पे लोड डिजिटल रुपीज़ इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप यूपीआई के थ्रू इसमें पैसा लोड कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे टिक करना होगा, कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद जो भी आप नोट लोड किया यहाँ पे नोट का आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको लोड डिजिटल रुपीज़ इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप पेटीएम से, फ़ोन पे या तो भीम एप्लीकेशन से, किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से इसमें पैसा आप लोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे पेटीएम से पैसा लोड करने वाला हूँ, तो पेटीएम वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर मैं जो है पेटीएम एप्लीकेशन में लॉगिन हो जा रहा हूँ। उसके बाद जैसे हमको यहाँ पे अट्ठारह रुपया लोड करना है तो मैं यहाँ पर, जैसे मेरा पेटीएम में यूपीआई पहले से बना हुआ है तो मैं यहाँ पे पे सिक्योरली इसके ऊपर क्लिक करूँगा।
और यहाँ पर मैं अपने पेटीएम का यूपीआई पिन डाल दूंगा यहाँ पर। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने पेटीएम का यूपीआई पिन डाल दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको राइट टर्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको कुछ सेकंड वेट करना है। यहाँ पे पेड सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद हमको रिडायरेक्ट कर देगा हमारे वॉलेट में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं लोड फेल्ड हो गया है, यानी कि हमारे वॉलेट में पैसा लोड नहीं हुआ है, लेकिन हमारे बैंक अकाउंट से पैसा तो कट गया है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो आपका पैसा बैंक अकाउंट से कटा है वह पैसा आपके चार से पाँच दिन के अंदर में आपके बैंक अकाउंट में वापस चला जाएगा। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ से बैक करता हूँ, क्योंकि हमारे वॉलेट में कुछ पैसा अभी पड़ा हुआ है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो जैसे आपके वॉलेट में जो पैसा ऐड हो जाएगा, लोड हो जाएगा, तो आप यहाँ पे करंट बैलेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मेरे वॉलेट में सात रुपया पहले से लोड है, पहले लोड होता था, क्या मालूम क्यों आज नहीं लोड हो रहा है। तो यहाँ से हमारे वॉलेट में सात रुपया पड़ा हुआ है। तो अगर आप किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका करंट बैलेंस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेंड डिजिटल रुपीज़ वाया, यानी कि आप किसी के नंबर से, कंटेक्ट नंबर से आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और आप चाहे तो क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे मेरे पास एक क्यूआर कोड का है पेटीएम का, तो मैं यहाँ पे क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पे मेरे पास एक क्यूआर कोड है, मैं यहाँ पे इसके स्कैन कर रहा हूँ और देख रहा हूँ क्या ये ले रहा है या नहीं। जैसे मेरे पास एक पेटीएम का क्यूआर कोड था, मैंने उसको स्कैन किया तो हमारे सामने यहाँ पे एक अलर्ट शो हो गया, person to person payment not allowed for UPI for CBDC का ऑप्शन देखने को मिल गया है। मैं ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का क्यूआर कोड होगा, जैसे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम का, तो यह स्कैन नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पे कंटेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर भी मेरे पास एक मोबाइल नंबर जिस पर यूपीआई बना हुआ है, तो मैं यहाँ पे इस नंबर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन फेल्ड हो गया है, यानी कि आप जो है यूपीआई के नंबर के थ्रू किसी को पैसा नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ना ही आप किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट आप करेंगे जो डिजिटल रुपीज़ वॉलेट का जो यूपीआई क्यूआर कोड रहेगा, यूपीआई नंबर रहेगा, आप उसी से पेमेंट, उसी नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। तो आपको ये ध्यान देना कि यानी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को आप क्यूआर कोड को स्कैन करके इस डिजिटल रुपीज़ से आप वॉलेट से आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, ना ही आप यूपीआई नंबर पर आप डिजिटल रुपीज़ से पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं बात करता हूँ कलेक्ट का। अगर मैं कलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, मान लो कि किसी से पैसा आपको मंगवाना है अपने नंबर पर या क्यूआर कोड को स्कैन करके, तो आपको यहाँ पे अमाउंट डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पे दस रुपया डाल दे रहा हूँ, यहाँ पे जनरेट क्यूआर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक दस रुपये का क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। अगर चाहे तो इसको आप शेयर कर सकते हैं कहीं पर भी। तो इस तरह से आप जो है क्यूआर कोड को जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर रिडीम का, अगर आप रिडीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जो आपके बैंक अकाउंट में पैसा है वह आपके उसी बैंक अकाउंट में चला जाएगा जिस बैंक अकाउंट से आपका पैसा कटा हुआ है। मान लो कि हमारे वॉलेट में सात रुपया है, मैं दो रुपया अपने उसी बैंक अकाउंट में वापस ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ जिससे हमारा पैसा कटा हुआ था। तो यहाँ पे दो रुपया जैसे यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया हूँ और आपको यहाँ पे रिडीम digital rupee इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका पैसा इसी अकाउंट में चला जाएगा जहाँ से पैसा कटा हुआ। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका पूरा डिटेल्स आ जाएगा बैंक के। हमारे अकाउंट में दो रुपया रिडीम हो जाएगा, यानी वापस चला जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। यहाँ पे मैं रिडीम डिजिटल रुपीज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं अपना वॉलेट पिन डाल देता हूँ सिक्स डिजिट का। वॉलेट पिन इंटर करने के बाद में यहाँ राइट डाउन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डिजिटल रुपीज़ रिडीम सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पे मैसेज भी आ गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारे इसी अकाउंट में पैसा वापस चला गया है जिस अकाउंट से पैसा कटा हुआ था। तो आप देख सकते हैं नाम आ, आ गया है यहाँ पे। अब हमारे अकाउंट में यानी हमारे वॉलेट में पाँच रुपये बचा हुआ है। करंट वॉलेट आप देख सकते हैं मेरे वॉलेट में पाँच रुपये बचा है, दो रुपया जो है ट्रांसफ़र हो गया है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे चारों के बारे में आपको बता दिया हूँ, यहाँ पे रिसेंट ट्रांजैक्शन में जैसे मैंने दो रुपया यहाँ पे अपने उसी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जिस बैंक अकाउंट में मैंने लोड किया था, यहाँ पे जो फेल्ड हुआ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप डायरेक्ट क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्रोफाइल। अगर आप यहाँ पर प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे क्यूआर कोड पहले से जनरेट हुआ होगा, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अबाउट वॉलेट, अगर आप इस अबाउट वॉलेट पे क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे नाम देखने को मिल जाएगा, आपका वॉलेट एड्रेस देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ यहाँ पर और आपको देखने को मिल जाएगी, एक्टिवेट मोबाइल नंबर। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं रिसीव पेमेंट। अगर इस नंबर पर आप पेमेंट मंगाना चाहते हैं तो आपको एक्टिवेट करना होगा। आपको यहाँ पे आई कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर लिंकिंग सक्सेसफुली हो गया, यानी कि आपका मोबाइल नंबर या डिजिटल करेंसी के लिए सक्सेसफुल हो गया, लिंक हो गया है। अगर आप चाहें तो इस नंबर पर आप डिजिटल करेंसी जो रिसीव करा सकते हैं, मंगवा सकते हैं। ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से अपने मोबाइल नंबर को डिजिटल करेंसी से लिंक कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, अगर इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, जो अभी आप ट्रांजैक्शन किए रहेंगे वहाँ पे आपको हिस्ट्री पूरी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर है पिन सेटिंग, इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं। अगर अपना पिन को भूल गए हैं तो आप यहाँ पे फॉरगेट पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स देंगे, उसके बाद एक नया पिन आप बना सकते हैं। तो यहाँ से अपने पिन को फॉरगेट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डी रजिस्टर वॉलेट, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप इस वॉलेट से डी रजिस्टर हो जाएंगे। जैसे हमारा अकाउंट में यहाँ पे करंट बैलेंस पाँच रुपये हमको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं डी रजिस्टर करता हूं तो हमारे इसी अकाउंट में पाँच रुपये वापस चला जाएगा। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं डी रजिस्टर रिडीम बैलेंस जो है आपके प्राइमरी जो बैंक अकाउंट लिंक होगा प्राइमरी, उसी में आपका पैसा चला जाएगा। डी रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से जैसे अपना वॉलेट पिन डालेंगे तो आप जो है Bank of Baroda के डिजिटल रुपीज़ के वॉलेट से डी रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप जो है चाहे तो यहाँ से आप अपने वॉलेट को यहाँ से इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपने वॉलेट में लॉग आउट हो सकते हैं। यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हम जो है अपने डिजिटल करेंसी वॉलेट में लॉग आउट हो गए हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने डिजिटल करेंसी को यूज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को लाइक कीजिए।